आज हम एकदम मस्त, टेस्टी, रसीली, एकदम ढाबा स्टाइल और सबसे ज़रूरी बात बिना टमाटर की ये आलू की सब्ज़ी बनाने वाले, एकदम ग्रेवी टाइप। बहुत सारे लोगों ने टमाटर महँगा हो गया इसलिए टमाटर खाना छोड़ दिया है, लेकिन अब आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आज मैं आपके लिए ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जो आप बिना टमाटर की बढ़िया वाली ग्रेवी से बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी, जो कि बढ़िया सी मस्त रसीली बनेगी। तो उसके लिए क्या किया है, मैंने एक पैन लिया है। अब उसमें मैंने एक टेबल स्पून जितना ये Oil डाला है। अब इसमें डालते हैं एक सात आठ ये लहसुन की kaliya. इसको अच्छे से फ्राई होने देते हैं और उसमें मैंने ये दो Medium साइज़ के प्याज कट करके डाले हैं। अब इसको अच्छे से हम मिला लेते हैं और इसको भून लेते हैं। अब इसी बीच में डालते हैं 1 इंच जितना ये अदरक का टुकड़ा, इसको कट करके इसी में डाल के मैं ये भून लूँगी इसको। अब इसको भी अच्छे से भूनना है। हमें इसको तब तक भूनना है तब जब तक इसका साइज़ रिड्यूस ना हो जाए और इसको ऐसा ये पिंकिश कलर ना आ जाए। अब इसको क्या करते हैं, अब इसको निकाल लेते हैं। अब इसको ठंडा होने के बाद इसको मिक्सी में पीस लेते हैं। इसका हमें बिल्कुल फाइन पेस्ट बनाना है। ऐसा देखिए, ये दिखा रही हूँ मैं आपको, ये देखिए ऐसा फाइन पेस्ट बनाना है। अब इसको साइड में कर देते हैं। अब एक बाउल में 1/2 कप जितना ये दही लेते हैं, उसमें हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, अब ये धनिया का एक बड़ा चम्मच और लाल मिर्च पाउडर, अब इसमें डाला है गरम मसाला। अब इन सभी मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इससे काम नहीं चलेगा, हमें इसको मिक्सी में पीसना पड़ेगा। वही वाला मिक्सी लिया है मैंने जो हमने प्याज इसमें जो किया था। अब उसी में देखिए ये कितनी बढ़िया सी ये ग्रेवी बनके तैयार है। अब क्या करते हैं, अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस के लिए। अब ये कढ़ाई में तेल लिया है, अब इसमें डाल देते हैं ये प्याज, मोटा मोटा कट करके प्याज लिया था, शिमला मिर्च और ये गोभी के पत्ते। आपके पास जो सब्जी अवेलेबल हो वो ले, नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, बस प्याज लिया तो भी चलेगा। अब मैंने ये आलू लिए हैं, तीन छोटे आलू लिए हैं मैंने, इसको अच्छे से कट करके लिया है। अब धो के भी लिया है इसको और इसका छिलका भी उतारा है। इसको अच्छे से हम ये भून लेते हैं और ढक के रख देते हैं। इसको तब तक भूनेंगे जब तक इसका कच्चापन निकल न जाए। ये देखिए ये बढ़िया से भून के तैयार हो गए। देखिए आलू को ऐसा थोड़ा सा सुनहरा कलर आने के बाद आलू को आपको निकालना है, तभी आलू हमारे अच्छे से ये सॉफ्ट हो जाएंगे, क्योंकि हमें ऐसे ही इसको हमें ग्रेवी में डालना है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। अब लेते कढ़ाई, उसमें डाल देते हैं डेढ़ टेबल स्पून जितना Oil. अब इसमें डालते हैं कुछ मसाले। सबसे पहले ये दालचीनी डालते हैं, ये तेज पत्ता और ये मसाला वाला फूल और ये लौंग।
काली मिर्च और थोड़ा जीरा डाल के हम इसको अच्छे से मिला लेते हैं। फ्राई होने के बाद वो हमने जो दही वाला जो ग्रेवी बना के रखा था मसाला, उसमें हम ऐड कर देते हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें थोड़ा मिर्च पाउडर डालते हैं। अगर आपको मिर्च पाउडर ज़्यादा पसंद है तभी लास्ट में डालें, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब डालते हैं जो हमने प्याज वाला पेस्ट बना के रखा था उसको ऐड कर दे, अच्छे से मिला लेते हैं और इसको पकने के लिए रख देते हैं। इसको ढक के रख देते हैं एक दो तीन मिनट के लिए। उसके बाद निकाल लेते हैं। कब निकालेंगे? जब ये ऐसे पूरा Oil छोड़ देगी ये ग्रेवी। अब इसको अच्छे से मिलाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे जो भुने हुए हमारे प्याज, शिमला मिर्च और आलू। देखिए कितनी बढ़िया सी ग्रेवी बनके तैयार हो गई है। अब इसमें ये ऐड कर देते हैं हम भुने हुए पूरी सब्जी। अब इसमें ऐड करके अच्छे से इसको मिला लेते हैं। देखिए लग रही ना बहुत बढ़िया। अगर आपको ये ग्रेवी इतनी थिकनेस पसंद है तो आप ऐसे ही रख सकते हैं। आपको इसको थोड़ा सा अच्छे से पकाना पड़ेगा ताकि ये जो मसाले और सब्जी एक साथ अच्छे से मिल जाए। लेकिन मुझे थोड़ा सा इसको पतली चाहिए तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी ये सब सब्जी मिलने के बाद। देखिए लग रही ना एकदम बिल्कुल ढाबा स्टाइल बढ़िया सी। अब मैं इसमें ऐड करती हूँ ये एक कप जितना पानी। इसको अच्छे से मिला लेते हैं। अब ग्रेवी थोड़ी सी पतली हो तो भी अच्छी लगती है। देखिए इतनी ऐसी थिकनेस होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा भी नहीं और जो बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं है और पतली भी नहीं है, एकदम Medium ग्रेवी वाली सब्जी बनके ये अभी देखिए तैयार अभी नहीं हुई है, अभी बाकी है इसमें और प्रोसेस, लेकिन अभी बहुत बढ़िया दिख रही है। इसमें डालते हैं ये नमक और तीन हरी मिर्च डालते हैं और इसको अच्छे से मिला लेते हैं। अब थोड़ा सा इसको पका लेते हैं एक उबाल आने जितना। अब इसमें लास्ट में ऐड कर देते हैं ये हरे धनिया की कुछ पत्तियाँ। अब इसको अच्छे से मिला लेते हैं। अब इसको लेंगे सर्विंग के लिए। देखिए बहुत बढ़िया से बनके ये बिल्कुल ढाबा स्टाइल बिना टमाटर की हमारी ग्रेवी वाली आलू की सब्जी बनके तैयार है। बिल्कुल भी लग नहीं रही कि हमने इसमें टमाटर डाला नहीं है। बिल्कुल टमाटर वाली ग्रेवी जैसी बनके ये सब्जी तैयार हो गई है। अब मुझे आप कमेंट बॉक्स में ये ज़रूर लिखना कि आपको टमाटर की ग्रेवी वाली कौन सी सब्जी पसंद है, ज़रूर लिखना, मैं पढ़ूँगी। अब घर की कौन सी सब्जी बनाए ये चिंता बिल्कुल छोड़ दीजिए। ऐसी ही नई नई रेसिपी मेरी चैनल पे नई नई सब्जियों की रेसिपी भी देखते रहिए, बनाइए, खाइए। और आपने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए जय हिंद।